हाय फ्रेंड्स, आइए आज हम बनाते हैं coconut cookies. वो भी गेहूँ के आटे से, बिना baking soda के, बिना baking powder के, बिना ओवन के, बिना बटर के, बिना ऑयल के। ये cookies हम घी में बनाएँगे, शुद्ध घी में। ये देखिए कितनी मस्त बनी है, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। ये ऊपर से एकदम क्रंची coconut का टेस्ट है, अंदर से भी coconut का टेस्ट है और इतनी मस्त फुली है। ये देखिए, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आइए हम इसका प्रोसेस देखते हैं। Ingredients के लिए आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर लें। यहाँ पे मैंने थ्री फोर्थ कप घी डाला है। घी सेमी सेट लेना है, पिघला हुआ नहीं लेना है। और थ्री फोर्थ कप यहाँ पे powdered sugar डाली है। इसे हम ऐसे विस्क से भी विस्क कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ किया है। इससे काम आसान हो जाता है और जल्दी हो जाता है। हार्डली इसमें दो या तीन मिनट लगते हैं। विस्क से वहाँ पाँच से छः मिनट लग जाते हैं। ये वाइट और फ्लफ़ी हो जाए तब हमें बीटर बीट करना रोक देना है। अब इसके अंदर जो घर में गेहूँ का आटा होता है वो हम एक कप ऐड करेंगे पहले, लगा तो और बाद में ऐड करेंगे। ये चिरोटे रवा है, फाइन रवा जिसको हम बोलते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो बड़े वाले रवे को ग्राइंड करके डाल दें। यहाँ पे वन थर्ड कप मैंने desiccated coconut डाला है और वन टीस्पून जितनी इलायची पाउडर डाला है। वन टेबलस्पून जितना हमें बेसन डाल देना है। घर का चम्मच भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसे हमें अच्छे से पहले मिक्स कर देना है। अगर ये आटा नरम होता है तो हम इसमें गेहूँ का आटा और ऐड करेंगे और अगर ये आटा कड़क हो जाता है, स्टिफ हो जाता है तो हम इसमें थोड़ा घी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, ये आटा आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, पहले बना के रख सकते हैं। फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बाहर भी रखेंगे तो चलेगा और बाद में इसकी cookies बना सकते हैं। अब यहाँ पे ये आटा मुझे थोड़ा गीला लग रहा है तो मैं दो टेबलस्पून जितना इसमें गेहूँ का आटा और ऐड करूँगी। शक्कर भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा या कम। फ्रेंड्स, इस डो में हम पानी नहीं ऐड करते हैं, इसलिए ये पंद्रह से बीस दिन तक आराम से रहता है फ्रिज के बाहर। और फ्रिज में रखना चाहें तो ये डेढ़ से दो महीने रहता है। ये देखिए, यहाँ हम एक कुकी बना के देखेंगे पहले। ये अच्छे से बन रही है, इसका मतलब कि हमारा डो परफेक्ट है। ये यहाँ पे ऐसा टेक्सचर होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा स्टिफ। अब हम cookies बनाने के पहले एक बोल में थोड़ा सा desiccated coconut ले लेंगे और ये coconut हम cookies के लिए ले रहे हैं, बना के cookies इसमें हम रोल करेंगे ताकि ऊपर से भी उसका एक क्रंची टेस्ट आए coconut का।
फ्रेंड्स, coconut दो तरह के आते हैं, एक एकदम बारीक आता है और एक थोड़ा सा फ्लेकी सा आता है। तो हमें वो जो फ्लेकी सा आता है वो वाला लेना है। यहाँ पे मैं cookies को रोल कर दूँगी, हाथ से ऐसे राउंड करके इसे हल्का सा प्रेस कर दूँगी और इसे फिर coconut में रोल ऐसे करना है और baking ट्रे में अरेंज कर देना है। cookies के बीच में थोड़ा गैप रखें क्योंकि ये थोड़ी सी फूलती है तो उसे बेक होने के लिए जगह चाहिए। जब भी आप नान खटाई cookies कुछ भी बनाएं तो हमेशा दो से तीन cookies में गैप रखें ताकि वो एक दूसरे की तरफ चिपके नहीं और अच्छे से फूले। अब यहाँ पे मैंने ओवन प्री हीट करने रख दिया है। ये देखिए हमारा ओवन प्री हीट हो गया है और अब इसके अंदर मैं baking ट्रे रख दूंगी और 20 से 25 मिनट्स के लिए इसे 160 डिग्रीज़ के ऊपर बेक करूंगी। ये देखिए हमारी cookies बेक हो रही है और ऑलमोस्ट ये रेडी है, ये बेक होके रेडी है। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। अब इसे हमें वायर रैक के ऊपर निकाल देना है। फ्रेंड्स, आगे मैं बताऊंगी हमें कढ़ाई में कैसे बेक करनी है। कढ़ाई को प्री हीट कर लें और ये एक थाली है, इसके अंदर ये पार्चमेंट पेपर लगा लें। अगर आपके पास पार्चमेंट पेपर नहीं है तो आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं, ये नहीं चिपकेगी। आप इसे ऐसे अरेंज कर लें। अब हम ये स्ट्रॉबेरी जैम है तो चार पांच cookies में ये लगाएंगे। इसे फिंगर से आप इम्प्रेशन बना लें cookies के बीच में। आ, मेरे पास ये क्रश था इसलिए मैं क्रश लगा रही हूँ। आप जैम यूज़ कीजिएगा, क्रश से ये क्या ऊपर से स्प्रेड हो जाता है, पर ये बताने के लिए मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लग रही थी जब मैंने बना के खाई तभी थोड़ा सा बस स्प्रेड हो गया था। अब ये हमारी कढ़ाई भी रेडी है दस मिनट के बाद में। अब इसे हमें प्लेट को इसके अंदर रख देना है और अच्छे से इसका ढक्कन से कवर कर दें और एकदम स्लो आंच के ऊपर इसे थर्टी से थर्टी फाइव मिनट्स के लिए बेक होने दें। ये देखिए दोनों बेक हो गई है, स्ट्रॉबेरी वाली और ये स्ट्रॉबेरी वाली तो ऑलमोस्ट फिनिश हो गई है। ये देखिए यहाँ बेक होके रेडी है हमारी cookies. ये जो बीच वाली है ये हमने गैस के ऊपर बेक की है और साइड वाली है ये सब हमने ओवन में बेक की है, है ना, बिल्कुल फ़र्क नहीं है ना टेक्सचर में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन का बटन है उसे टैप करें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। मिलती हूँ न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thank you.